Hello everyone and welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे Indian style hot and spicy cheese pasta. इस pasta में इटालियन फ्लेवर के साथ ही इंडियन फ्लेवर भी रहेगा और साथ में जो चीज़ का कॉम्बिनेशन है वो इसके टेस्ट को और भी बढ़ा देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम pasta को बॉईल करेंगे। मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर पानी गर्म होने रखा है। इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच नमक और पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। और जैसे ही पानी में उबाल आना शुरू हो जाए हम इसमें डाल देंगे pasta. आप किसी भी टाइप का pasta यूज़ कर सकते हैं। इसे हम उबलने देंगे आठ से दस मिनट के लिए, जब तक कि pasta अच्छे से पक ना जाए। तो ये देखिए हमारा pasta अच्छे से पक चुका है। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे, फटाफट से हम इसे छान लेंगे, अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे। और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ठंडा पानी ताकि ये गर्माहट में एक्स्ट्रा कुक ना हो, नहीं तो ये स्टिकी हो जाएगा। तो बस इसे अच्छे से फैला के पंखे के नीचे रख देंगे। और अब हम बनाएंगे IndianStylePasta Sauce. एक पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और साथ ही एक बड़ा चम्मच Butter अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। और फिर इसमें डालेंगे दो लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ और इसे 10 से 15 सेकंड के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। और फिर इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च बीच में से slit करके, एक मीडियम साइज का प्याज बारीक कटा हुआ और इसे भी फ्राई कर लेंगे मीडियम हाई फ्लेम पे प्याज को हल्का गुलाबी होने तक। ये देखिए, फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और अच्छे से मिला लेंगे। इसे पकाएंगे 10 से 15 सेकंड के लिए ताकि हल्दी का कच्चापन निकल जाए। तो बस 10 से 15 सेकंड पकाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे Tomato puree. तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ के लाल टमाटर लेकर अच्छे से पीस लिया था। तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए। तो ये देखिए पूरे पाँच मिनट पकाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच Garam masala powder, नमक स्वाद अनुसार आधा छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच ऐड करेंगे जीरा पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे सभी मसालों को एक साथ। तो बस मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, एक चौथाई कप गाजर बारीक कटा हुआ और एक चौथाई कप ऐड करेंगे Sweet corn. ये एकदम ऑप्शनल है, आप बिना इसके भी बना सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे सभी सब्जियों को एक साथ। और अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे और पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे एक उबाल आने तक। तो जैसे ही इसमें उबाल आना शुरू हो जाए हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच टोमेटो केचप, एक छोटा चम्मच मिक्स्ड हर्ब सीजनिंग, आधा छोटा चम्मच Red chilli फ्लेक्स और इन सभी को एक साथ अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे आधा कप चीज़। ये मैंने प्रोसेस चीज़ ऐड किया है, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, मोज़रेला चीज़ या फिर चीज़ स्लाइस। तो बस अच्छे से चीज़ को इसमें मिला लेंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया से चीज़ मेल्ट हो चुका है। एकदम स्पाइसी एंड चीज़ी हमारा pasta sauce बनकर तैयार हो गया है। फटाफट से हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए pasta.
और pasta डालने के बाद इसे हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस अच्छे से pasta को इसमें मिक्स कर लेंगे, अच्छे से कोट कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम बढ़िया हमारा pasta सॉस से लटपट हो चुका है, बहुत ही मज़ेदार लग रहा है। गैस को बंद करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। एकदम झटपट से और बहुत ही आसानी से Indian style hot and spicy cheese pasta बनकर तैयार हो गया है। इसे हम गार्निश करेंगे grated चीज़ और फ्रेश हरा धनिया से। तो आप सब भी इस pasta की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो आज की रेसिपी आप सबको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी टेस्टी और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.